दोस्तों Airtel और Paytm जो है दोनों आपस में मर्ज हो रहे हैं, यानी कि दोनों आपस में कनेक्ट हो रहे हैं। तो इससे क्या Paytm को सबसे बड़ा जो फ़ायदा है वो Paytm यूज़र्स को बहुत ही सवाल खाए जा रहा है। यानी कि आप लोग मुझे बहुत ही कमेंट में पूछ चुके हैं कि सर जी अगर दोनों आपस में मर्ज हो गए Paytm पेमेंट्स बैंक और Airtel पेमेंट्स बैंक, तो ऐसे में Paytm का क्या KYC अनबैंड हो जाएगा, क्या KYC जो है वो स्टार्ट हो जाएगा Paytm पेमेंट बैंक का? तो मैं आप लोग का इसी सवाल का जवाब दूंगा और भी काफ़ी सारे सवाल है जो कि मैं आप लोग को क्लियर कर दूंगा। जिस प्रकार जानते हैं कि Paytm पेमेंट बैंक को आरबीआई ने बैन कर रखा है नए कस्टमर ऐड करने पर, यानी कि कस्टमर ऐड का ऑप्शंस क्या है, यानी कि अगर आप लोग एक नया Paytm में अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं या KYC वेरीफाई करवाना चाहते हैं तो उस पर आरबीआई ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने Paytm पे बैंड लगाया हुआ है। ऐसे में अगर Paytm Airtel के साथ मर्ज हो जाती है तब आपको ये तो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म न्यूज़ है कि Paytm जो है Airtel के साथ मर्ज होगी। तो ऐसे में Paytm पेमेंट्स बैंक को सबसे बड़ा फ़ायदा जो है वो KYC को ही लेकर होगा, क्योंकि Paytm का KYC अभी फ़िलहाल बैंड है तो उसे अनबैंड कर देगी अगर मर्ज हो जाएगी तो। उसके बाद जब जिस डेट से मर्ज हो जाएगी उसके बाद एक दो दिन बाद आपको ऑफिशियल न्यूज़ या मैं भी आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। आप लोग मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर एक इन्फॉर्मेशन मिलता रहे। Paytm का जो KYC है वो हंड्रेड परसेंट है कि मर्ज होने के बाद Airtel के साथ, क्योंकि Airtel का KYC तो स्टार्ट है, यानी कि वीडियो KYC कीजिए Airtel पेमेंट्स बैंक में या आप फिंगरप्रिंट के जरिए किसी भी सीएससी सेंटर या Airtel thanks Airtel Airtel payment bank के जाके आप ब्रांच में कीजिए। बहुत सारे Airtel पेमेंट्स बैंक के ब्रांच भी हैं। और वहीं Paytm की ब्रांच की बात करें तो Paytm का भी ब्रांच बहुत सारे जगह पर ऑप्शंस में खुला हुआ है, यानी कि लेकिन Paytm का जो ब्रांच है वो काफ़ी कम है। वैसे इनका पोस्टर वगैरह जो है लगा रहता है, आप लोग देख सकते हैं जाकर लिए। लेकिन ये कुछ कहा नहीं जा सकता कि Airtel के साथ मर्ज होने के बाद ही Paytm का KYC start होगा। हो सकता है आरबीआई अगर इनके तौर तरीके देखे कि Paytm किस तरह जो है अपने डिसिप्लिन को रखती है, क्योंकि Paytm का जो KYC रिलेटेड प्रॉब्लम था इसी कारण Paytm का KYC का ही बैन किया गया। आरबीआई ने देखा कि इनकी KYC डाटाबेस में जो है गड़बड़ी पाई गई है, इसीलिए आरबीआई ने इसे कि नए कस्टमर ऐड करने पर या बाकी बाकी बात जितना भी पुराना कस्टमर थे वो जिस तरह Paytm का इस्तेमाल कर रहे हैं उसी प्रकार, यानी कि मैं भी एक यूज़र हूँ, जब बैंड किया था मैं भी एक समय के लिए डर गया था, क्योंकि Paytm में जो है हम आ, पर डे यूज़ करने लगे थे यूपीआई के लिए या Paytm पेमेंट बैंक में अकाउंट ओपन कर लिए थे। जैसे में अगर आप लोग Paytm का KYC करना चाहते हैं तो Paytm का KYC Airtel के मर्ज होने के बाद हो सकता है हो जाए। और इससे Airtel को क्या फ़ायदा होगा कि देखिए, सबसे ज़्यादा तो फ़ायदा Airtel अगर Paytm दोनों मर्ज हो जाते तो सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा है वो अभी फ़िलहाल Paytm को होगा, क्योंकि Paytm पेमेंट्स बैंक का जानते ही हैं कि KYC बैंड है और KYC अगर अनबैंड हो जाता है Airtel के साथ कॉम्बिनेशंस करके तो ऐसे में Paytm का शेयर काफ़ी अच्छी खासी हो जाएगी। और वहीं Airtel की बात करें तो Airtel में एक ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म हो जाएगा। थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस जिस तरह होती है तो उसी प्रकार Airtel पेमेंट्स बैंक और Paytm पेमेंट्स बैंक दोनों आपस में कनेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद दोनों जो है आपस में आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस जिस तरह लिंक करते हैं उसी तरह Paytm पेमेंट्स बैंक को भी लिंक कर पाएंगे और Airtel पेमेंट्स बैंक को भी। वहीं अगर दोनों की कार्ड्स की बात करें तो आपको दोनों बैंक वर्चुअल कार्ड और फिजिकल कार्ड प्रोवाइड करती हैं। Airtel पेमेंट्स बैंक भी 2023 में अपना debit, physical debit card launch कर चुके हैं, लेकिन इसे नॉर्मल कस्टमर के लिए अभी थोड़ा टाइम है ये, लेकिन मास्टर कार्ड प्रोवाइड करती है Airtel पेमेंट्स बैंक। और वहीं अगर Paytm पेमेंट्स बैंक की बात करें तो आपको वीज़ा कार्ड और रुपी कार्ड प्रोवाइड करती हैं, जिसमें मास्टर कार्ड प्रोवाइड नहीं करती। लेकिन Airtel के साथ मर्ज हो जाने के बाद हो सकता है आपको मास्टर कार्ड भी मिलने लगे, यानी कि तीनों ऑप्शंस आपको ऐड हो जाए और Airtel सिर्फ ओनली मास्टर कार्ड ही प्रोवाइड करती हैं। वैसे दोनों अगर मर्ज हो जाएगा तो सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा है, जो नए कस्टमर है Paytm पेमेंट्स बैंक के जो अकाउंट ओपन करना चाहते हैं उनको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा, वो पेटीएम में अपना अकाउंट ओपन कर पाएंगे। I hope कि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.